दोस्तों 50 और 60 के दशक में एक ऐसी हीरोइन जिसने अपना बहुत सा नाम भी कमाया और उनको बोलते थे उस जमाने में Action Queen. जी हाँ दोस्तों, आज Action Queen chitra जी के बारे में आपको जानकारी हम इस वीडियो में देने जा रहे हैं। तो वीडियो शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि यदि अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो दोस्तों कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। चित्रा, जी हां, पता नहीं आपने इनका नाम पहले सुना है या नहीं। अगर सुना है तो बहुत ही कम लोगों ने इनका नाम सुना होगा, क्योंकि एक ऐसी हीरोइन जिसका नाम बड़ी-बड़ी हीरोइंस के सामने गुम हो गया, या ये कह लीजिए कि धूमिल हो गया। दोस्तों, लोग बड़ी-बड़ी हीरोइंस के बारे में तो जानते हैं उस जमाने की, लेकिन एक ऐसी हीरोइन जिनको Action Queen कहा जाता था, तो चित्रा जी जो है उनका असल में नाम Afsar Unissa Begum था उनका नाम, और हैदराबाद से वो बिलोंग करती थी, वहां की ये रहने वाली थी दोस्तों। तो शुरू से ही इनको फिल्मों में काम करने का शौक था। छोटी उम्र थी, ठान लिया था कि फिल्मों में काम करना है, तो मुंबई घूमने चले आए। उस जमाने में बॉम्बे कहते थे मुंबई को दोस्तों, आपको पता ही होगा। तो एक फिल्म की शूटिंग देखने के लिए वो चले गए वहां पे। तो वहां पे एक फिल्मकार लिमिटेड कंपनी की कॉस्ट्यूम पिक्चर मान 1954 में बनने जा रही थी। तो उनको ऑडिशन किया गया उनका वहां पे, क्योंकि जान पहचान तो उनके परिवार के साथ थी ही, तो उस फिल्म के लिए उनको बतौर मेन लीड के ऊपर ले लिया गया। शुरुआत उनकी मान फिल्म से हुई थी जो 1954 से आई थी। तो उनके जो ऑपोजिट कलाकार थे वो अजीत साहब थे, अजीत खान साहब थे उनके उस जमाने में। तो फिल्म ठीक-ठाक चली। फिल्म जब चली तो उसके बाद उनको फिल्मों के प्रस्ताव आने शुरू हुए। 50 और 60 के दशक में उन्होंने बहुत सारी फैंटेसी, थ्रिलर, जंगल मूवीज और एक्शन फिल्मों में काम किया दोस्तों। टार्जन फिल्मों में उन्होंने जिम्बो जो 1958 में आई थी, जिम्बो कम्स टू टाउन 1960 में आई थी।
उसमें आजाद के साथ उन्होंने अभिनय किया था। दोनों ने कई जंगल फिल्मों में काम किया। उस जमाने में ऐसी फिल्में, एक्शन फिल्में और थ्रिलर फिल्में या फिर हम कह, कह लीजिए कि फैंटेसी फिल्में बहुत बना करती थी, डिवोशनल फिल्में बहुत बना करती थी। ऐसे ही ये फैंटेसी जैसे जंगल क्वीन है और इस तरह की जो फिल्में थी लोग देखते थे इन फिल्मों को। बी ग्रेड फिल्में कह सकते हैं इनको, उस जमाने में भी कहते थे, हो सकता है आज के जमाने में भी इनको बी ग्रेड फिल्में ही कहते हों दोस्तों। तो टार्जन और कैप्टन किशोर 1964 में आई थी। टार्जन और डेलीला 1964 में उनकी ये फिल्म आई थी। टार्जन और जलपरी 1964 में ही आई थी। टार्जन और सर्कस फिर 1965 में दोस्तों ये फिल्म रिलीज हुई थी। उन्होंने साथ इसके साथ ही बहुत सारी एक्शन फिल्मों में भी काम किया था दोस्तों। सखी हातिम 1955 में रिलीज हुई थी। सन ऑफ अली बाबा 1955 1955 में यह भी फिल्म रिलीज हुई थी। लाल, लालाए यमन 1956 में, मेरे से शायद गलत बोला जाए तो इसके लिए मैं माफी चाहता हूं। सैरे परिस्तान 1958 में रिलीज हुई थी। माया जाल 1962 में रिलीज हुई थी। पाताल नगरी 1962 में यह भी फिल्म रिलीज हुई थी। खुफिया महल 1964 में रिलीज हुई थी दोस्तों। उसके बाद मैजिक कारपेट 1964 में रिलीज हुई थी। मैं हूं जादूगर 1965 में और नूर महल 1965 में ही दोस्तों रिलीज हुई थी। एक फिल्म जादू आई थी 1966 में, तो उन्होंने उस फिल्म में ट्रिपल रोल अदा किया था दोस्तों। हाँ, एक चीज और आपको बताएं इनके बारे में, इन्होंने कभी शादी नहीं की। एक उन्होंने मैगजीन में इसके बारे में भी बताया था, तो उसमें इन्होंने और भी जो आज के जमाने की 1990 की बात इंटरव्यू आई थी इलस्ट्रेटेड वीकली में, उस जमाने में बहुत चला करता था ये मैगजीन, उसमें उन्होंने कहा था कि मैं आपको बता दूं कि मैंने कभी भी दौड़ में या रेस में जाने जैसी बुरी आदतों में लिप्त नहीं रही। घोड़े मुझे डराते हैं। मैं आज की अभिनेत्रियों के पर्दे पर दिखने के तरीके से भी डरती हूं। वे सभी अपने सारे कपड़े क्यों उतार रही हैं दोस्तों। तो ये था इनके बारे में एक छोटा सा परिचय। चित्रा, जिनको 60 के दशक की एक्शन क्वीन कहते हैं दोस्तों, तो इनका देहांत हो गया था, तो उसके बारे में ज़्यादा हमारे पास कोई डिटेल नहीं है। तो आप भी चित्रा जी की ये फिल्में ज़रूर देखिए, एक्शन, थ्रिलर और फैंटेसी फिल्म। वीडियो यदि अच्छा लगा तो इसको लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना मत भूलिए। धन्यवाद।